हेलो दोस्तों, अगर आपके भी यूट्यूब मोनेटाइजेशन में स्टेप टू में एरर आ रहा है, स्टेप टू में एरर कौन सा है? Create Or Link वाला। इसमें आपसे कहा जाता है कि your associated Adsense account was closed, मतलब कि जो आपका Adsense Account है वो क्लोज हो चुका है, इसकी वजह से हम आपके स्टेप टू को डन नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर आपका भी ये एरर है तो आज मैंने इस वीडियो में यही बताया कि आप इस एरर को सॉल्व कैसे करोगे। बहुत ईजी स्टेप से बताया, तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, कोई भी स्टेप को मिस करते हो, तो आप इस एरर को सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो भाई आपको ध्यान रखना है कि आपको वीडियो को पूरा देखना है और सारे स्टेप्स को फॉलो करना है। अगर आप लैपटॉप से कर रहे हो तो लैपटॉप से कर सकते हो, अगर आप फोन से कर रहे हो तो सेम स्टेप्स को फॉलो करके भी आप अपने इस एरर को सॉल्व कर सकते हो। चलिए दोस्तों जल्दी से देखते हैं Create Or Link के एरर को सॉल्व कैसे करना है और कैसे स्टेप टू को डन करना है। तो दोस्तों मैं आगे लैपटॉप की स्क्रीन पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरे पास एक नया चैनल है और आज हम इस चैनल का जो इशू है उसको सॉल्व करने वाले हैं। वही अपना मोनेटाइजेशन का स्टेप टू का एरर है, आज इसको सॉल्व करने वाले हैं। तो इन भाई ने मुझसे Instagram पर कॉन्टैक्ट किया था, बताया था कि भाई मेरा स्टेप टू में एरर आ रहा है, तो मैंने इनको पूरी बात बताई। इन्होंने मुझसे ये कहा था कि मेरे स्टेप टू में डिसअप्रूव का एरर आ रहा है, जहाँ पर जो हमारा बोल देता है गूगल की आपका डिसअप्रूव कर दिया है, वहाँ पर हम लोगों को दो ऑप्शन मिलते हैं, फिक्स इन एडसेंस का एंड चेंज एसोसिएशन का। बट इन्होंने मुझसे कहा कि भाई मेरे से सॉल्व नहीं हो रहा है, आप सॉल्व कर दो। तो मैंने इनसे इनका चैनल लिया और यहाँ पर जब लॉगिन किया तो यहाँ पर मैंने देखा स्टेप टू में दूसरा एरर आ रखा है। वो कौन सा एरर है? वो है your associated AdSense account was close, so we are unable to monetize your channel. मतलब जब इनका स्टेप टू डिसअप्रूव हुआ होगा, इनका एडसेंस जब रिजेक्ट हो गया होगा, तो यहाँ पर जो इन्होंने अपने एडसेंस को उसके बाद क्लोज कर दिया, जिसकी वजह से ये वाला एरर आ गया। तो यहाँ पर हम लोगों के पास एक ऑप्शन मिलता है, Create Or Link an AdSense account. कोई Adsense Account को Create करो या फिर कोई Adsense Account को लिंक करो, तो ये वाला ऑप्शन हम लोगों को मिल जाता है। तो आज हम इसी को सॉल्व करने वाले हैं, आप इजीली सॉल्व कर पाओगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो। अगर आप इस वीडियो का कोई पार्ट मिस करोगे, स्किप करोगे, छोड़ दोगे, तो अगर आप इस एरर को सॉल्व ना कर पाओ तो भाई मुझे तो ब्लेम करना मत, क्योंकि आप जो वीडियो को काट काट कर देखते हो इसकी वजह से आप एरर सॉल्व नहीं कर पाते हो, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। चलिए एरर को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, एक नई टैब लेंगे और चेक करेंगे इनकी यूट्यूब चैनल की जीमेल आईडी पर एडसेंस है या नहीं है, कोई और जीमेल आईडी का एडसेंस इनके स्टेप टू में लिंक था। तो चेक करते हैं, एक नई टैब लेते हैं, यहाँ पर सर्च करना है आपको एडसेंस डॉट कॉम और ये हमने सर्च कर दिया और इनकी जो एडसेंस की ऑफिशियल साइट है वो खुल जाएगी। अगर इस जीमेल आईडी पर एडसेंस होगा तो वो भी खुल जाएगा। जी हाँ, Adsense Account था बट यहाँ पर क्लोज हुआ है, तो शायद इनका यूट्यूब चैनल के जीमेल आईडी का ही एडसेंस इनके स्टेप टू में लिंक है। यहाँ पर हम लोग एक नई टैब लेंगे और देखेंगे इनकी जीमेल पर कौन कौन से मेल आए हुए हैं, कुछ स्टेप टू से रिगार्डिंग कोई मेल आया है या नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग सर्च करने वाले हैं जीमेल डॉट कॉम। तो यहाँ पर हमारा जीमेल खुल गया और हमारे पास एक ये मेल आया हुआ है अभी, you may have recently close your AdSense account. शायद इन भाई ने अभी कुछ टाइम पहले ही इनका जो Adsense Account है वो क्लोज किया था, जिसकी वजह से ये मेल आया हुआ है। हम लोग क्या करने वाले हैं इसको सॉल्व करने के लिए, इन भाई ने मुझसे ये कहा था कि इनकी दो तीन जीमेल आईडी और हैं और उस पर भी इन्होंने Adsense Account बना रखे हैं, जो एग्जिस्टिंग अकाउंट है वो इनको नहीं चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग उन Adsense Account को भी क्लोज करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके पास भी एक्स्ट्रा फालतू के एडसेंस बने हुए हैं तो सबसे पहले आप उसको क्लोज कर दीजिए, तब जाके एरर को सॉल्व कीजिए। यहाँ पर आपको सर्च करना है एडसेंस डॉट कॉम और एडसेंस डॉट पर चलते हैं और यहाँ पर जो हम लोग साइन इन करेंगे और साइन इन करके अपनी एक एक्स्ट्रा जीमेल से जो है साइन इन करने वाले हैं। तो इन भाई ने मुझे दी है तो मैं उससे साइन इन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने जीमेल डाल दिया, अब मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने पासवर्ड भी डाल दिया, नेक्स्ट कर दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने साइन इन कर लिया। एक्स्ट्रा जीमेल आईडी का भी जो एडसेंस है वो क्लोज पर लगाया हुआ है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अपनी थर्ड जीमेल आईडी से जो इन्होंने मुझे दी है उससे साइन इन करेंगे, क्योंकि इन्होंने मुझसे कहा है कि थर्ड और फोर्थ जीमेल पर भी एक एडसेंस बने हुए हैं, तो उसको भी हम लोग चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो हम लोग थर्ड जीमेल से साइन इन करने वाले हैं, एडसेंस में आ गए, साइन इन पे क्लिक कीजिए और अपनी थर्ड एक्स्ट्रा जीमेल से जो है साइन इन कीजिए। जीमेल डाल देता हूँ, पासवर्ड डाल देता हूँ और नेक्स्ट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो है साइन इन कर लिया है अपनी एक्स्ट्रा जीमेल से एडसेंस में, और आप यहाँ पर देख सकते हैं इस जीमेल आईडी पर भी एडसेंस है और ये क्लोज पर लगाया हुआ नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग चलते हैं एडसेंस फॉर यूट्यूब और यहाँ पर देखेंगे, जी हाँ ये भी प्रोसेस पे लगा हुआ है, ये अभी वेरीफाई नहीं हुआ है एडसेंस। हम लोग क्या करेंगे, ये एक्स्ट्रा फालतू का एडसेंस है इसको क्लोज करने वाले हैं। तो सिंपली आपको जाना है अकाउंट में और उसके बाद आपको अकाउंट में जाने के बाद नीचे आपको मिल जाएगा क्लोज अकाउंट, क्लोज अकाउंट कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे I understand, इस पर टिक कीजिए, इस पर टिक कर दीजिए, सेलेक्ट रीजन अदर कर दीजिए और इस पर टिक करके क्लोज my account कर दीजिए। तो इस तरह से आप एग्जिस्टिंग अकाउंट को क्लोज कर सकते हैं। अब इनकी एक फोर्थ जीमेल और है, उस पर भी इन्होंने कहा था उस पर भी एक एक्स्ट्रा एडसेंस बना हुआ है, तो उसको भी हम लोग जल्दी चेक करने वाले हैं। तो जल्दी से उसको भी साइन इन करते हैं अपने एडसेंस में। तो यहाँ पर हम लोग जो है फिर से अपने एडसेंस पर आ चुके हैं। यहाँ पर साइन इन करेंगे तो यहाँ पर ईमेल डाल देता हूँ, ये हमने ईमेल आईडी डाल दी, अब पासवर्ड डाल देते हैं और सिंपली नेक्स्ट कर देते हैं और चेक करेंगे इस जीमेल आईडी पर एडसेंस है या नहीं है। तो जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं इस जीमेल आईडी पर भी एडसेंस है और वो भी एक फालतू एडसेंस है और इन भाई ने बना रखा है। तो हम लोग को जो है इसको भी रिमूव करना पड़ेगा, क्योंकि भाई एग्जिस्टिंग अकाउंट हटाने पड़ते हैं ना, तभी तो हम लोग अपने स्टेप टू को डन कर पाएंगे। अकाउंट में चलते हैं, फिर से उसी तरह से इसको भी हटा लेंगे। तो यहाँ पर क्लोज अकाउंट कर देना है और उसके बाद यहाँ पर I understand, I accept, select reason में अदर कर दीजिए, I have करके क्लोज my account कर दीजिए। तो इस जीमेल आईडी का भी जो एडसेंस था वो हमने क्लोज कर दिया। तो दोस्तों हमने सारे के सारे जो अपने एग्जिस्टिंग अकाउंट थे वो हमने यहाँ पर रिमूव कर दिए हैं। हम लोग क्या करने वाले हैं, अपने मेन ब्राउजर पे चलते हैं जिस पर हमारा यूट्यूब चैनल है। इस पर भी हमारा देखिए Adsense Account बना हुआ है और वो क्लोज पे लगा हुआ है। इसको क्या करेंगे, रिएक्टिवेट करेंगे और चेक करेंगे इसमें किस नाम की डिटेल्स जो है पड़ी हुई हैं। तो इसको हम लोगों ने रिएक्टिवेट किया और उसके बाद हम लोग चलते हैं यहाँ पर पेमेंट्स में और यहाँ पर चेक करेंगे क्या नाम का एडसेंस बना हुआ है हमारा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है नाम आ जाएगा, एडसेंस पब्लिशर आईडी के नीचे नाम आ जाएगा और इस नाम को आप याद रखना, इसी नाम की हम लोग डिटेल्स अभी आगे भरने वाले हैं। तो यहाँ पर ये नाम है, इसको याद रखना, ठीक है। हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले अपने लिंक वाले एडसेंस की, इस वाले एडसेंस की पेमेंट प्रोफाइल को डिलीट करेंगे। नई टैब लेते हैं, यहाँ पर आपको सर्च करना my account, उसके बाद फर्स्ट लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए गूगल अकाउंट वाले पे। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा गो टू गूगल अकाउंट, यहाँ पर आ जाइए। यहाँ पर आपको मिल जाएगा पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन, इस पर आ जाइए। फिर आपको जाना है मैनेज पेमेंट मेथड्स, इस पर आ जाइए और यहाँ पर जो है आपको अपनी पेमेंट प्रोफाइल क्लोज करनी है। सेटिंग में आ जाइए, वही वाला नाम होगा, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वही वाला नाम है जो कि हमारे एडसेंस पर था। अब हम लोगों को पेमेंट प्रोफाइल क्लोज करनी है, सबसे नीचे आ जाइए, यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्लोज पेमेंट प्रोफाइल, इस पर क्लिक कर दीजिए और पासवर्ड डाल के वेरीफाई कर लीजिए। तो इसकी भी जो है हम लोग पेमेंट प्रोफाइल क्लोज करने वाले हैं। यहाँ पर आपको एरो पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है अदर और नीचे आपको डाल देना अदर रीज़न। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है continue and close payment profile. तो इस तरह से अपने यूट्यूब चैनल की जीमेल आईडी एडसेंस है जो स्टेप टू में हमारे लिंक था उसकी पेमेंट प्रोफाइल हमने क्लोज कर दी है। हम लोग को क्या करना है, अपने एडसेंस पर चलना है। तो एडसेंस पर चलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग जाएंगे पेमेंट्स में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी डिटेल्स नहीं आएंगी क्योंकि हमने जो पेमेंट प्रोफाइल है वो डिलीट कर दी है। जिस एड्रेस डिटेल से आपको जो है यहाँ पर एडसेंस बनाना है, Create करना है, जो कि आपके यूट्यूब में लिंक होगा, इस वाले जो हमारे यूट्यूब चैनल के जीमेल आईडी पर जो एडसेंस है इसी वाले में डालोगे। नाम डालना है, एड्रेस वन डालना है, एड्रेस टू डालना है, city, postal code, state and phone number, सारी चीज़ हम लोग फिल करने वाले हैं। लेकिन ध्यान रखना है जो नाम मैंने आपको पहले बताया था कि जिस नाम की आपकी पेमेंट प्रोफाइल पहले बनी हुई थी उसी नाम को अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो भी अब आप कर सकते हो, क्योंकि आपके पास अब एग्जिस्टिंग एक्स्ट्रा एडसेंस नहीं है। उसी नाम से आप जो अपना एडसेंस को वेरीफाई करवा सकते हो। तो हम लोग पुरानी वाली जो हमारी डिटेल्स पड़ी हुई थी उसी डिटेल्स को यहाँ पर डाल देते हैं फिर से और उसको सबमिट कर देंगे। फिर हमारा जो स्टेप टू है वो कुछ घंटे में, एक से दो घंटे में जो प्रोग्रेस में जाएगा और उसके बाद डन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है सारी के सारी डिटेल्स जो है डाल दी हैं, नाम डाल दिया, एड्रेस डाल दिया, address two, city, postal code, state and phone number. जो पुराना वाला था मैंने वहीं सब कुछ डाल दिया है, आप भी डाल देना। उसके बाद सिंपली आपको जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से आपके पास लिखा हुआ आ जाएगा getting your AdSense ready for YouTube, we are reviewing your information. ठीक है, तो इस तरह से हमने जो है अपनी डिटेल्स डाल दी हैं और अब आपको वेट करना है एक से दो से तीन घंटे का, और जो आपका स्टेप टू है वो प्रोग्रेस में खुद ब खुद चला जाएगा। फिर उसके छः से सात से आठ घंटे बाद जो है आपका स्टेप टू में यहाँ पर डन पूरी तरीके से आ जाएगा। ठीक है, तो बस अब आपको वेट करना है। तो उन भाई का जो मेरे Instagram पर अभी जस्ट मैसेज आया है कि भाई मेरा स्टेप टू प्रोग्रेस में चला गया है, तो अभी हम लोग रिफ्रेश करके देखते हैं कि सच में जो है प्रोग्रेस में चला गया है या नहीं चला गया है। तो उन भाई ने तो कहा है कि प्रोग्रेस में चला गया है। यहाँ पर जो है एक घंटा कुछ मिनट हो चुके हैं, चौदह बज के कुछ मिनट पर हम लोगों ने किया था और पंद्रह बज के तैंतीस मिनट हो रहे हैं। एक घंटा कुछ मिनट के बाद जो हमारा जी हाँ स्टेप टू प्रोग्रेस में चला गया है। अब आपको दोस्तों वेट करना है अपने स्टेप टू को डन होने तक का, करीबन छः से सात से आठ घंटे और वेट कीजिए। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो आपका स्टेप टू है पूरी तरीके से डन हो चुका होगा और आप इस तरह से इस एरर को सॉल्व करने वाले हो।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनली जो हमारा स्टेप टू है वो डन हो चुका है। तेईस बज के सोलह मिनट पे मैं यहाँ पर आपको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ एक बार, जिससे कि आपको यकीन हो जाए। तो यहाँ पर हमारा फाइनली स्टेप टू जो है पूरी तरह से डन हो चुका है और स्टेप थ्री जो है प्रोग्रेस में जा चुका है। इस तरह से आप इस एरर को सॉल्व करोगे और अपने स्टेप टू को डन करोगे। और आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा एडसेंस है, जो हमारे स्टेप टू में लिंक हुआ है, जो अप्रूव हुआ है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वो एडसेंस है यहाँ पर बन चुका है। ठीक है, तो इस तरह से आप एरर को सॉल्व करोगे।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने जो अपना एरर है उसको सॉल्व कर लिया होगा, आपकी प्रॉब्लम जो है दूर हो गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियोस के लिए, और जो बेल आइकन है उसको दबाने के बाद नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो, तभी आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल पाएगी। अगर आपने मुझे तक Instagram पर फॉलो नहीं किया तो भाई वहाँ पर आप ज़रूर से फॉलो कर लो, और अगर कोई बात करनी है, कुछ क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी, आप मुझसे वहाँ पर पूछ भी सकते हो, मैं वहाँ पर सबका रिप्लाई करता हूँ। और अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो भाई ज़रूर से ज्वाइन कर लो, वहाँ पर जो है एडसेंस रिलेटेड लोग जो वहाँ पर जुड़ रहे हैं और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.
Music keeps me Night long. You got the feeling. The music keeps.